दोस्तों, मेरे चैनल Sarika's Cooking Diary में आपका स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम मटर पनीर बनाने वाले हैं। वैसे तो मटर पनीर बनाने का तरीका अपना सबका अलग-अलग होता है, पर आज इस वीडियो में मैं कैसे मटर पनीर बनाती हूँ वो देखने वाले हैं। और आज की सब्जी हम कुकर में बनाएंगे जो कि झटपट बन जाती है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ गैस पर रखे इस कुकर में हम 50 एम एल तेल डाल लेते हैं। उसके बाद तेल में हम डालेंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए सौटे करेंगे। प्याज को हमें हल्के सुनहरे रंग का होने तक सौटे करना है। आप देख सकते हैं कि प्याज हल्के सुनहरे रंग का हो गया है। तो अब इसमें हम मिलाएंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट। अब पेस्ट को भी हम भून लेते हैं। पेस्ट को भी हमने भून लिया है। तो अब इसमें हम मिलाएंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर। अब टमाटर को भी हम सौटे कर लेते हैं। टमाटर के नरम होने तक हम टमाटर को मीडियम फ्लेम पर सौटे करेंगे। आप देख सकते हैं कि टमाटर भी नरम हो गया है। तो अब इसमें हम बाकी के मसाले मिला लेते हैं। तो सबसे पहले हम मिलाएंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी। अब सारे मसालों को हम स्लो फ्लेम पर सौटे कर लेते हैं। मसाला भी सौटे हो गया है। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम फ्रेश मटर लिए हैं। इन मटर को हम कुकर में डाल लेते हैं। कुकर में मटर मिला लेने के बाद अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। मटर को मैंने पहले से धो लिया है। अब हमने कुछ मसाले मिलाए नहीं हैं, उन्हें भी इसमें मिला लेते हैं। तो इसमें हम मिलाएंगे स्वाद के अनुसार नमक, 4 से 5 चुटकी शक्कर, आधा चम्मच किचन किंग मसाला और 1 चम्मच कसूरी मेथी को हम इस तरह से हाथों से मसलते हुए डालेंगे। अब बाकी रहे सारे मसाले भी हमने सब्जी में मिला लिए हैं, तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब सब्जी में हम आधा कप पानी डाल लेते हैं। अब चला लेते हैं। उसके बाद कुकर को बंद करके मीडियम फ्लेम पर कुकर की 2 सीटी देकर सब्जी को पकाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकन पर भूले बिना प्रेस जरूर करें। कुकर की 2 सीटी हो गई है तो गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और कुकर को अच्छे से ठंडा होने देते हैं। जब तक कुकर ठंडा हो रहा है तब तक हम सब्जी के लिए काजू की पेस्ट बना लेते हैं। तो काजू की पेस्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 10 से 11 काजू लिए हैं। इन काजू को हम मिक्सचर जार में ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने 60 एम एल दूध लिया है। इसमें से आधा दूध हम जार में डाल लेते हैं। अब इसको पीस कर हम इसकी पेस्ट बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें काजू की स्मूथ पेस्ट बनानी है। अब फिर से हम कुकर की तरफ चलते हैं।
यहाँ पर कुकर ठंडा हो गया है तो खोलकर देख लेते हैं। पर कुकर को खोलने से पहले कुकर में बची हुई हवा को सीटी उठाकर निकाल लेते हैं। उसके बाद ही कुकर को खोलना है। ये देखिए मटर अच्छे से पक गए हैं। अब इस सब्जी में हमें मिलाना है paneer. तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम paneer लिया है और paneer को मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इन paneer के टुकड़ों को हम सब्जी में मिला लेते हैं। आप आपकी पसंद से paneer के टुकड़ों को छोटा या बड़ा रख सकते हैं। अब paneer को हम सब्जी के साथ मिक्स कर लेते हैं और स्लो फ्लेम पर paneer को हम एक मिनट के लिए पकाएँगे। एक मिनट हो चुके हैं तो अब हमने जो पेस्ट रेडी की है उसे हम सब्जी में मिला लेते हैं। यह जार में थोड़ी पेस्ट छूट गई है तो थोड़ा पानी मिलाकर मिक्स करके सब्जी में मिला लेते हैं। काजू की पेस्ट हम पानी मिलाकर भी बना सकते हैं, पर दूध मिलाकर बनाने से हमें सब्जी में क्रीम मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसलिए अगर आप इस सब्जी में क्रीम नहीं मिलाना चाहते तो पेस्ट को दूध में बनाएँ या फिर पानी में भी बनाएँगे तो भी चलेगा। अब सब्जी को मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जी कितनी बढ़िया लग रही है। अब मिक्स कर लेने के बाद गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और सब्जी में हम मिलाएँगे दो चम्मच बटर और फिर से मिक्स करेंगे। इस तरह हमारी स्वादिष्ट मटर पनीर की सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, देखा आपने मटर पनीर की सब्जी कुकर में कितनी झटपट बन गई और हमें पता भी नहीं चला। तो अब आपकी बारी है इस सब्जी को कुकर में बनाने की, तो जल्दी से बनाएँ। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड गुड डे।